गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स मैं रवी कुमार लेक्चरर कम्प्यूटर साइंस जीपीसी डुंगरपूर आज की इस वीडियो में पढ़ेंगे डेटा ट्रांस्पोर्मेशन और डेटा रिडेक्शन डेटा वेराउस और डेटा माइनिंग सब्जेक्ट में हम डेटा क्लीनिग डेटा क्लीनिग पहले पढ़ चुके हैं और डेटा इंटीग्रेशन पढ़ चुके हैं उसके बाद में ट्रांस्पोर्मेशन और रिडेक्शन आता है डेटा वेराउस में हम large amount of data को store करते हैं वो data mining में data warehouse से knowledge को extract किया जाता है discover किया जाता है वो कोई भी company है, organization है वो उस data को analyze करके अपनी जो strategy है अपनी जो plan है वो बनाती है तो data cleaning के अंदर हम क्या करते हैं कि जब data warehouse में data store करते हैं तो data को clean करके डला जाता है, और वहाँ से जब data mining कर रहे होता है, तो फिर वापस उसको clean किया जाता है, क्यूंकि उसमें बहुत सारा data उसमें रहता है, इसलिए data को clean करके लेते हैं उसके बाद में हम data को integrate करते हैं कई sources से, database से, data warehouse से अलग-अलग जो sources है data के बहाँ से integrate करने के बाद में हम करते हैं transform transform करने का मतलब यह है कि जैसे कि इस image में आप देख सकते हो जो data है वो unorganized है तो इसको एक organized way में हम transform करेंगे जो काम में आने लाइक जो format है उसमें उसको transform करेंगे step wise हम देखेंगे क्या-क्या steps होती है इसमें तो data transformation है वो एक process है converting data from one format to another एक format से दूसरे format में convert करने का जो process है उससी को data transformation करते है अब कौन से format में हम इसको convert करेंगे जो हमारे लिए ज्यादा अच्छा होगा समझने में जिसको हम काम में ले सकते है आसानी से यह हम इसको कह सकते हैं कि typically from the format of a source system into the required format मतलब जो source जहां से हम data ले रहे हैं उसका एक format है अपना तो उससे ऐसे format में convert करेंगे जिसकी हमें जरूरत है यही data transformation होता है अब data transformation करते क्यों है ताकि जो हमारी data mining process है वो efficient हो और जो pattern जो हम discover करेंगे, found करेंगे वो easy होगा हमारे समझने के लिए अब data transformation है उसके अलग अलग तरीके है strategies है आईए देखते है step wise first है smoothing smoothing हम cleaning में पढ़ चुके है कैसे noise है उसको हटाते है noise का मतलब जो errors है उसको smoothing बोलते है तो smoothing का मतलब remove noise from the data बलब data के अंदर जो errors है उनको हटाना smoothing होती है और इसमें हम techniques भी पढ़ चुके binning, regression और clustering दूसरा जो तरीका है वो attribute construction का है या फिर feature construction इसका मतलब क्या होता है कि कोई नया attribute अपन बनाते हैं उसके अंदर table जो हमारे पास पहले से है उसमें हम नया attribute बना के उसमें एक नया column add कर देते हैं जिससे हमारी जो mining ये process है वो easy हो जाती है तीसरा जो तरीका है वो aggression है aggregation aggregation का मतलब होता है summary summary या aggregation operation होता है वो data पर apply किया जाता है इसको एक example से हम समझेंगे कि जो daily की sales है उसका जो data है उसको हम aggregate करते हैं ताकि हम monthly जो sales है उनको compute कर सके और फिर annually yearly जो sales है उनको compute कर सके तो एक summary हो गई कि हमारे पास sales का data कौन सा है daily का है लेकिन हम वहाँ से उसको summarize करके monthly भी कर सकते हैं और फिर monthly वाले को summarize करके yearly है जो annually जो total sale है उसको भी हम देख सकते हैं normalization normalization में क्या करते हैं कि data है वो एक particular जो range है उसमें उनको divide कर देते हैं अमाली जी जिस 0.0 से लेके 1.0 तक है data 0.125 है 0.345 है 0.95 है तो ये जो 0 से 1 के बीच में जो भी range है उसको हम क्या करेंगे एक range में define कर देंगे कि 0.0 से लेके 1.0 तो ये normalize हो जाएगा data discretization discretization में क्या करते हैं कि जो numeric attribute आता है जैसे marks आपके जो marks कितने आ रहे एक्जाम में उसको एक particle जो interval label है उससे हम क्या करते हैं replace कर देते हैं कि माली जी आपके marks आ रहे है 91 to 100 के बीच में कितने भी 91 आ रहे है 95, 94, 96 तो उसको हम क्या बना देंगे grade A 81 से 90 के बीच में आ रहे है कितने भी marks आ रहे हैं तो वो grade B हो जाएगा 71 से 80 मला जो interval है 71 से 80 इसके बीच में कितने भी marks आ रहे हैं किसी के 71 आ रहे है, किसी के 72 या 79 आ रहे है तो वो सब किस में माने जाएगे grade C में माने जाएगे तो ये discretization कर देते है चटा जो तरीका है वो concept hierarchy generation for nominal data अब concept hierarchy इसमें भी क्या करते है कि माल लिजे आपकी branch जा बता देए को computer है CS है, ME है, CE है तो उसको हम generalize करके क्या करते है, higher level पर जो college का नाम जैसे GPC डुंगरपूर है तो वो college का नाम दे जते है या फिर जैसे माल लिजे आप address लिखते हो उसके अंदर address में आप street का name लिखते हो अपने तो street का name क्या कर देंगे, आपकी city के नाम से कर देंगे या आप city लिखते हो तो अलग-अलग cities है तो city को हम replace कर देंगे state से कर देंगे जैसे आप district लिख रहे हैं दुंगरपूर, उदेपूर, बासवड़ा तो उसको हम क्या करेंगे, रजस्तान कर देंगे तो ये क्या होता है कि concept higher की generation होता है nominal data के लिए अब data transformation के बाद में data reduction हमने ट्रांसफॉर्म दो कर लिया data को एक ऐसा format जो source से हमने लिया और उसको हमने एक ऐसे format में ट्रांसफॉर्म किया जिससे हम अच्छे से data है उसको retrieve कर सकते हैं और analyze कर सकते हैं वो ज़्यादा efficient format है अब उसके बाद में data reduction क्योंकि हमारे पास data बहुत ज्यादा अवेलेबल है अब हम analyze करेंगे तो इतना सारे data है उसको analysis नहीं कर सकते हम data को reduce करना पड़ेगा तो data को reduce करना का मतलब है कि हमारे पास information तो पूरी पूरी रहेगी information कोई miss नहीं होगी बस data की जो size है उसको हम कम कर रहे है जैसे images होती है images को हम compress करते ना image को हम camera से image लेते है तो ज़्यादा size होती है 4-5 MB का और उसको हम compress करके 1 MB या कुछ KB में भी convert कर देते है तो image की quality है उसके तो इतना ज़्यादा कोई फरक नहीं पड़ता है लेकिन जो उसकी size है वो कम हो जाती है तो data reduction में हम data की size को कम करेंगे quality की साथ compromise नहीं करेंगे data warehouse में store terabyte sub data data warehouse अब बढ़ा size होता है और उसमें बहुत सारा data होता है उसके अंदर तो इसके अंदर हमें बहुत ज़्यादा time लगेगा अगर पूरे data को हम analysis करेंगे तो इसका solution है कि कम time में करना है तो हमें data को क्या करना पड़ेगा reduce करना पड़ेगा ताकि हम एक छोटे size की data है उसको हम काम में ले quality है वो बरकरार रहे अपने अब data reduction की जो strategies है उसमें पहला जो तरीका है वो है data cube aggregation again aggregation हमने पढ़ा है कि aggregation का मतलग क्या है समराइजेशन summary लिखते है न हम एक page लिखावा है कोई article है उसका हमें summary लिख रहा है तीन चार लाइन के अंदर तो summary के अंदर quality तो maintain रती वो आ जाता है उसके अंदर एक page में कूरा क्या लिखावा है जबकि उसकी size कम हो जाती तो aggregation जो operation है वो हम apply किया जाते है जब data cube है वो construct किया जाता है cube होता है वो 3D में होता है x, y, z, 3 axis होती है अब आपने table तो पढ़ी है database में वो 2D होती है column और row होती है उसमें तो data के अंदर cube के अंदर 3D आ जाता है इसके अंदर जैसे एक example है किसी company के computer है तो computer number वो computer कितने sale हो रहे है वो एक उसका dimension हो गया फिर किस city में हो रहे है वो एक dimension हो गया city और फिर कौन से month में हो रहे है तो month वाला एक dimension हो गया तो 3 dimension हो गया टेबल के हम अंदर हम 2 dimension study कर सकते हैं क्योब के अंदर 3 हो जाएंगी कि total number of computer कितने बिक्ए हैं और वो भी कौन से सहर में कितने बिक्ए हैं और कौन से महिने में कितने कितने बिक्ए हैं तो तो यह technique है वो यूज करते हैं aggregate करने के लिए data को सिंपल फोर्म में एक्जामपल से हम समझते हैं कि इमेजिन करो के कोई इनफोर्मेशन है हमने गेदर किये हमारे एनलेसिस के लिए माली ये 2018 से 2020 के बीच की है तो इस के अंदर हमारे पास इंक्लूड करेंगे हम रिवेन्यू रहेगा कंपनी का एवरी थ्री मंथ में थ्री क्वार्टरली एवरेज तो हमें क्या करना है उसका एनुवल सेल निकालना है नहीं कि क्वार्टरली तो हम क्या करेंगे उसको समराइज करेंगे डेटा को इस तरह से कि जो रिजल्टिंग जो डेटा आएगा वो समराइज रहेगा जिसमें टोटल सेल्स रहेगी पर येर मे इंस्टिडो, quarter तो यह हो गई समराइज करने का डेटा तो हमारे पास डेटा था तीन-तीन महिने की sales का कि कि तने-कितने computer भी के, लेकिन हमने उसको समराइज करके पूरे साल में कर लिया कि पूरे साल में कितने computer भी के दूसरा तरीका है Dimensionality Reduction Dimensity Induction का मतलग क्या हुआ कि जो हमारे पास Redundant Attributes है Redundant का मतलग जो Multiple Times आ रहे हैं जो उनको हम क्या करेंगे Detect रेंगे और उनको Remove करेंगे तो उससे क्या होगा अमारा Data की जो Size अ वो कम हो जाएगी अब कौन से Attributes उनको Reduce करेंगे जैसे कि एक तो Redundant Attributes है जो बार-बार Repeat हो रहा है ऐसे कोलम या फिर ऐसा जिसमें कोई खास जानकरी नहीं है हमारे मतलग का नहीं है उसको हम Reduce कर सकते हैं और सिर्फ हम उन ही Attributes को रखेंगे जो हमारे Analysis के काम के है तो इससे हम क्या करेंगे जो Data Size है उसको Reduce कर देंगे और ऐसे जो Outdated Redundant Features हैं उनको हम Eliminate कर देंगे हटा देंगे अब इसके तरीके हैं हमारे पास पहला है Step-Wise Forward Selection Step-Wise Forward Selection में क्या करते हैं हम चालू जो करेंगे वो बिल्कुल खाली Set और अट्रिब्यूट से करेंगे मतलब हम मानेंगे कि हमारे पास सुरू में एक भी अट्रिब्यूट नहीं है उसके बाद में हम उसमें एक एक सेट है अट्रिब्यूट का एक एक कोलम हम वो सेलेट करेंगे जो हमारे काम के है जो हमारे काम के अट्रिब्यूट है उन्हीं को हम सेलेट करेंगे और हमारे जो सेट है उसमें सामिल करेंगे और जो काम के नहीं है उनको सामिल नहीं करेंगे जैसे हम देखते हैं कि initial attributes हमारे क्या है x1, x2, x3, x4, x5, x6 ये तो original जो set है हमारे पास data warehouse में अब data mining करना है वहाँ पर हमने क्या किया सुरू में हमारे पास क्या खाली है विल्कूल attribute set तो step 1 के अंदर हमने x1 लिया step 2 के अंदर x2 और फिर step 3 में x5 तो x1, x2, x5 क्योंकि हमारे को तीन ये attribute उनकी जरुरत है बाकी जो columns हैं उनमें इतनी कोई खास जानकर यह नहीं है इसलिए हम उनको सामिल नहीं कर रहे हैं तो ये तो forward selection होता है फिर एक backward selection भी होता है forward selection में क्या था शुरू में अपने पास कुछ भी नहीं था और हमने एक एक जो काम का है उसको लिया काम के जो attributes है columns है उनको हमने छांट लिया backward selection में क्या गरेंगे एक बार तो हम पूरा का पूरा ले लेंगे और फिर उसमें से जो काम के नहीं है उनको हटाएंगे हमने पहले क्या क्या है जो हमारे पास original set है x1 से लेकर x6 तक वो पूरा का पूरा ले लिया कि पूरा का पूरा है काम का है अब इसमें से देखेंगे कि काम के नहीं है उनको हटा दे जाएंगे तो पहली step में हमने किसको हटाया x6 यह बिल्कुल काम का नहीं था फिर हमने देखा कि x4 भी काम का नहीं इसको भी इटा दिया और फिर देखा कि x3 भी काम का नहीं है ठीक है तो forward और backward हो गया forward के अंदर क्या होगा कि बिल्कुल खाली set रहेगा शुरू में मारे पास और जो काम के हैं उनको हम ले लेंगे या ट्रिब्यूट्स को कोलम्स को और backward में क्या गरेगा एक बार तो सब को समील कर लेंगे और उसके बाद में जो काम के नहीं है उनको हटा देंगे इसको हम एक एक्जामपल से समझ सकते हैं जैसे कोलेज में एड्मिशन होता है तो कटोप जाती है तो हमारे पास सुरू में एड्मिशन हो रहा है तो बच्चे कितने है कोलेज में जी रो अब कटोप निकलेगी तो हम क्या करेंगे जिनके अच्छे परसेंटेज़ जो अच्छे बच्चे हैं उनको हम सामिल करेंगे तो ये तो क्या हो गया? forward selection अब admission तो हो गया college full हो गया जितने बच्चे हैं वो सारे exam में बेठेंगे लेकिन exam में pass कौन से होंगे? जो चाफ पर्फॉर्म करेंगे तो हमरे पास थे तो सारे लेकिन college से degree लेके कौन जाएगा? जो based है वो और बाकि जो बच्चे है उनको हटा देंगे बाकि फेल हो जाएगे तो वो backward हो जाएगा और forward और backward selection उनका combination भी हम काम में ले सकते हैं इससे हमा क्या time है वो बच जाएगा और जो process है वो बहुत अच्छा होगा उससे data को हम compress भी कर सकते हैं उसके लिए हमें क्या encoding mechanism यूज लेते हैं जैसे मैंने image का example दिया था उसमें image को compress करते हैं तो उसमें size compress करते हैं different encoding mechanism जो इसमे halfman encoding होती है run length encoding होती है तो हम इसको दो तरीके हैं उनमें divide कर सकते हैं एक lossless compression होता है lossless का मतलब कोई information का loss नहीं होगा size तो कम कर देंगे लेकिन information का loss नहीं होगा तो इसमें जो encoding होती है वो run length encoding होती है यह हमें allow करती है simple और minimal data size reduction और यह होता है lossless data compression और हमें algorithm हम use करके उसको original data है उसको भी वापस बना सकते हैं उससे एक होता है lossy compression जैसे इसमें आता है discrete wavelength transform तो इसमें क्या होता है यह PC आता है principal component analysis आता है तो यह compression से तरीके है lossy compression के जैसे JPG में होती है हमारी तो यह जो format होता है वो lossy compression होता है लेकिन हम वापस जो original image है वो लगबग उसके equivalent image हम वापस बना सकते हैं इसससे तो lossy data compression में क्या होता है जो compressed होता है data वो थोड़ा different होता है उससे original से क्योंकि कुछ information उसमें loss हो जाती है लेकिन हमारी पास काफी useful information उसमें रहती है वो data काफी हद तक हम उसमें reduce कर देते हैं चोता तरीका है numerosity reduction university reduction में क्या होता है कि data है वो replace किया जाता है या estimated किया जाता है alternative की दवारा इसमें जो reduction technique है वो actual data को replace करते है mathematical model से या smaller representation of data से यह important है only to store model parameter और non-parameter method such as clustering, histogram, sampling फिर तरीका है discretization and concept hierarchy generation उसमें जो row data value होते है attributes वो replace कर दिया जाता है range से या उसका higher conceptual level से इसमें जो techniques discretization में use आ रही है उसमें divide करते है attributes को जिसमें continuous nature रहता है data का उसको हम interval से replace कर देंगे और उसमें जो constant value है उनको replace कर देंगे label से या small interval से तो इसमें भी तरीके है top down discretization होता है इसमें पहले हम consider करते है couple of points जिनको हम बोल दें break points या split points तो इससे हम divide कर देंगे सारी जो attribute का set है उसको और उसको फिर repeat कर देंगे method को and तक और यह process जो कहलाती है वो top down discretization कहलाती है तो पूरा set है उसको particular intervals के अंदर हमने में divide कर दिया bottom up discretization में होता है कि पहले consider करता है constant value split points और some are discarded through a combination of neighborhood values in the interval that process is called bottom up discretization concept hierarchy concept hierarchy में data की size को हम reduce करते है by collecting and then replacing the low level concept जैसे age है 43 age है तो उसको category में हम डाल देंगे middle age अब 60 से उपर अब जैसे senior citizen बोलते है numeric data के लिए जैसे binning binning हम पढ़ चुके है पहले उसमें process होती है उसमें change करते है numerical variable को categorical counterparts में है और categorical counterparts depend करता है number of bins specified what this histogram analysis होता है वो भी binning की तरह होता है वो भी क्या करता है partition करता है values को attribute x है उसको disjoint range होती है brackets होता है उसके अदर अब यह अलग अलग तरीके हैं एक जो histogram का तरीका है वो equal frequency partitioning है तो इसमें जो partitioning करेंगे हम करेंगे उसकी number of frequencies है कितनी बार वो data repeat हो रहा है उसके आदार पर एक equal width partitioning इस partitioning में value है जो fixed gap है उनके बीच में आ रहा है जैसे value range हो रही है 0 से 20 के बीच में क्लस्ट्रिंग क्लस्ट्रिंग के इंदर क्या कर देंगे grouping कर देंगे similar data की तो students यह थे हमारे पास जो तरीके data mining में काम में आरे data transformation और data reduction थेंक यू